लास्ट video में मैंने आपको बताया था फ्रेंड कि फिनो पेमेंट की तरफ से जो Aadhaar center ओपन करवाया जाएगा उसके लिए क्या क्या टर्म एंड कंडीशन रखेगी और कौन सा certificate आपको डाउनलोड करना पड़ेगा। तो आप में से काफ़ी सारे लोगों ने कमेंट किया कि certificate प्राप्त करने के लिए हम ऑनलाइन अप्लाई कैसे करेंगे। सो फ्रेंड, आज के इस video में मैं आपको बताऊंगा, अगर आप फिनो पेमेंट बैंक की तरफ से जो Aadhaar center प्रोवाइड करवाया जा रहा है वो Aadhaar center ओपन करना चाहते हैं तो ये certificate आपके पास होना कंपलसरी है, क्योंकि फ्रेंड UIDAI की गाइडलाइंस के अनुसार अगर आपके पास आधार कार्ड का Supervisor या फिर ऑपरेटर certificate नहीं है तो आप Aadhaar center को ओपन नहीं कर सकते हैं। इस video में आपको कंप्लीट लाइव प्रोसेस दिखाऊंगा कैसे आप सबसे पहले अकाउंट क्रिएट करेंगे, अकाउंट क्रिएट करने के बाद आप फॉर्म को कैसे फिल करेंगे, कैसे आपको ई के वाई सी करना है, पेमेंट कैसे करना है और Aadhaar center में exam देने के लिए फ्रेंड आपको आधार जो भी सेंटर है उसको कैसे फाइंड करना है। कंप्लीट प्रोसेस आज की इस video में स्टेप बाय स्टेप दिखाया गया है। तो सो गाइज आपको ये video को कंप्लीट वॉच करना है। तो चलिए जानते हैं। जैसा कि फ्रेंड आप सबको मालूम होगा, फिनो ने हाल ही में अनाउंसमेंट किया है कि फिनो के जितने भी बीसी एजेंट हैं उनमें से आप में से कुछ लोगों को वो Aadhaar center प्रोवाइड करेगा, कुछ टारगेट Aadhaar center वो ओपन करवाएगा, जैसे बीस हज़ार, तीस हज़ार। जैसा हाल ही में सीएससी ने बीस हज़ार का टारगेट रख के Aadhaar center को ओपन करवाया था। लेकिन फ्रेंड सीएससी की तरफ से भी एक टर्म एंड कंडीशन रखी गई थी कि इसके लिए आपके पास आधार का Supervisor या फ्रेंड ऑपरेटर certificate होना चाहिए। इस video में आपको कंप्लीट लाइव प्रोसेस दिखाऊंगा फ्रेंड की Supervisor या फिर ऑपरेटर का आधार certificate प्राप्त करने के लिए कैसे आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है, क्योंकि फ्रेंड आप में से काफ़ी सारे फ्रेंड ऐसे भी होंगे जिनको अभी तक यही नहीं पता कैसे आप उसमें अप्लाई करेंगे और कैसे फ्रेंड आप उसके यहाँ से exam देने के बाद यहाँ certificate को प्राप्त कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कैसे अप्लाई करना है। इससे पहले के video में मैंने आपको बताया था कि certificate क्या होता है, कैसे आप इसे प्राप्त कर सकते हैं और Aadhaar center जो भी है कैसे उसे आप फाइंड कर सकते हैं। अगर अभी तक आपने वो video नहीं देखा है तो इस video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, जाके video को जरूर देखें। आपको video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगा, फिर जैसे उस पर क्लिक करेंगे तो आप सीधा इस साइड में आ जाएंगे। यहाँ आने के बाद फिर आप देख सकते हैं, अगर पहली बार इसमें विजिट करें तो आपको अपना एक अकाउंट क्रिएट करना पड़ेगा। तो इसके लिए आपको करना क्या है, क्रिएट न्यू यूजर पे आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे फिर तो यहाँ से आ जाएगा अपलोड XML file और शेयर कोड। अब ये क्या चीज़ होता है फ्रेंड, तो आपको इसको ई के वाई सी को डाउनलोड करना पड़ेगा, XML file को डाउनलोड करना पड़ेगा। डाउनलोड करने के लिए आपको U I D I dot G O V dot in इसकी ऑफिशियल साइट में आना है, स्क्रॉल करके नीचे आना है। नीचे आएंगे तो आधार सर्विस में आपको एक ऑप्शन मिलता है आधार पेपरलेस ऑफलाइन ई के वाई सी, आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद फिर आपके सामने इस प्रकार से पेज ओपन होके आ जाएगा तो आपको लॉगिन पे क्लिक करना है। लॉगिन में क्लिक करने के बाद फिर आपको अपना आधार कार्ड नंबर डालना है, कैप्चा फिल करना है, सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है। आपके नंबर में ओटीपी सेंड किया जाएगा, ओटीपी डाल के लॉगिन पे क्लिक करना है। जैसे फ्रेंड लॉगिन हो जाएंगे तो आपके सामने इस प्रकार से डैशबोर्ड ओपन होके आ जाएगा। यहीं से एक ऑप्शन मिल जाता है आपको ऑफलाइन ई के वाई सी, आपको सिंपली इस एरो पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद फिर यहाँ से आपको 4 डिजिट का शेयर कोड आपको यहाँ से क्लिप डालना है। ये शेयर कोड आपको याद रखना। चलिए हम यहाँ से कोई भी एक 4 डिजिट का शेयर कोड डाल देते हैं। शेयर कोड डालने के बाद आपको डाउनलोड पे क्लिक करना है। जैसे क्लिक करने पे तो ये ऑफलाइन आपकी ई के वाई सी यहाँ से देख सकते हैं डाउनलोड हो जाएगी। इसके बाद आपको फिर से इसी में आ जाना है और यहाँ से अपलोड चूज फाइल पे क्लिक करना है। इसके बाद फिर यहाँ से आप जहाँ भी इसे डाउनलोड किए हैं आप डाउनलोड पे क्लिक करना है। जैसे आप डाउनलोड में क्लिक करेंगे देख सकते हैं आपके सामने इस प्रकार से आ जाएगा। तो आपको इसको सेलेक्ट करना है या दो बार क्लिक करेंगे तो ये अपलोड हो जाएगी। इसके बाद आपको ने जो शेयर कोड यहाँ से फिल किया वो शेयर कोड आपको यहाँ से डालना है। इससे पहले आपको यहाँ से अपलोड करना है। अपलोड करेंगे फिर तो X T M L file successful upload हो जाएगी। इसके बाद आपको यहाँ से शेयर कोड डाल देना है। शेयर कोड डालने के बाद आपको एक्सट्रैक्ट पे क्लिक करना है। देख सकते हैं डाटा एक्सट्रैक्शन सक्सेसफुल हो चुका है। आपको ओके पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको एक अपना ऐसे मोबाइल नंबर डालना है। वैलिडेट मोबाइल नंबर पे क्लिक करेंगे तो आपके नंबर में ओटीपी जाएगा, ओटीपी डालना है। ओटीपी डाल के जैसे आप यहाँ से वेरीफाई ओटीपी में क्लिक करेंगे तो डिक्लेरेशन आएगा। डिक्लेरेशन आपको यहाँ से देना है। एक फ्रेंड ईमेल आईडी फिल करना है और शो एक्सटीएमएल कॉन्टैक्ट पे क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने डिटेल आ जाएगी। तो अगर आपकी यही डिटेल है तो आपको यहाँ से कंफर्म पे क्लिक करना है। जैसे कंफर्म करेंगे फ्रेंड इस प्रकार देख सकते हैं आपको यहाँ से कंग्रेचुलेसन बोला जाएगा। आपका आईडी और पासवर्ड यहाँ से भेज दिया गया। आप इस आईडी पासवर्ड को कॉपी करके रख सकते हैं फ्रेंड। इसके बाद आपको यहाँ से please click here to login पे क्लिक करना है। आप यहाँ से आएंगे, आईडी और पासवर्ड डाल के साइन इन पे क्लिक करेंगे। जैसे फ्रेंड साइन इन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस प्रकार से पासवर्ड क्रिएट करने का ऑप्शन आएगा। तो आपको यहाँ से एक पासवर्ड को क्रिएट करना है। आपको यहाँ से जो ओल्ड पासवर्ड रहेगा उसको आप फिल करेंगे। इसके बाद फिर न्यू पासवर्ड, पासवर्ड को आपको कंफर्म करना है। एक सीक्रेट क्वेश्चन आपको फिल करना है, उसका आंसर डालना एंड चेंज पासवर्ड पे क्लिक करना है। इसके बाद फ्रेंड आपका पासवर्ड यहाँ से सक्सेसफुली चेंज हो जाएगा। आपको ओके पे क्लोज पे क्लिक करना। नीचे आएंगे तो यहाँ से देख सकते हैं इस टर्म को आपको एक्सेप्ट करना है एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। अगर आप इसे रीड करना चाहें तो रीड भी कर सकते हैं। इसके बाद आपके सामने इस प्रकार से पेज ओपन होकर आ जाएगा, जहां से आपका यूआईडी नंबर यहाँ से मिल जाएगा। फिर यहाँ से पूछा जाएगा एजुकेशन डिटेल, आपने क्या पढ़ाई की है, आपको यहाँ से फिल करना है। आप ग्रेजुएट हैं, पोस्ट ग्रेजुएट हैं। फिर लेवल ऑफ एग्जाम आपका क्या है, आपने किस एग्जाम से यहाँ से किया है, देख सकते हैं ऑपरेटर चाइल्ड एनरोलमेंट है, फिर, फिर ऑपरेटर कम Supervisor, जो भी रहेगा आप उसको सेलेक्ट करेंगे। एग्जाम की आपकी लैंग्वेज क्या रहेगी, किस लैंग्वेज में आप एग्जाम देना चाहते हैं उसको सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद फिर यहाँ से बताया जाता है select your enrolment agency code, यानी आपको कहाँ से अपनी एजेंसी प्राप्त लेना है। आप यहाँ से भी आके इसे फाइंड कर सकते हैं। यहाँ से अपने जो भी आपकी एजेंसी रहेगी आप यहाँ से आके इसे ऐसे अपलोड कर देंगे।
अगर आपको नहीं पता फ्रेंड, आप यहाँ से आएंगे इसकी साइड में तो यहाँ से एक ऑप्शन मिलता है सेंटर डिटेल। आप सेंटर डिटेल पे क्लिक करेंगे तो आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करने का ऑप्शन आएगा। इसके बाद सिटी को सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद फिर सर्च पे क्लिक करना है। सर्च करेंगे फिर तो यहाँ से देख सकते हैं आपको सेंटर कोड मिल जाएगा। तो यहाँ से सेंटर कोड आपको आपको यहाँ से देख लेना, सेलेक्ट कर लेना जो भी आपका सेंटर कोड रहेगा। यहाँ से फ्रेंड आप आएंगे जैसे तो इसे आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। चलिए हम इसे सेलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद फिर नीचे आएंगे तो यहाँ से देख सकते हैं बताया जाएगा प्रेफर टेस्ट स्टेट, आप किस स्टेट में टेस्ट देना चाहते हैं उसको सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद प्रेफर सिटी, आप किस सिटी में टेस्ट देना चाहते हैं आप इस चीज़ को यहाँ से आके सेलेक्ट करेंगे। फिर यहाँ से पूछा जाएगा सेंटर नेम, आपको यहाँ से जो भी सेंटर नेम रहेगा आपको उसको सेंटर नेम को सेलेक्ट करके सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। इसके बाद फ्रेंड इस प्रकार से नीचे आएंगे तो एक ऑप्शन मिलता है प्रोसीड टू सबमिट, आपको प्रोसीड टू सबमिट पे क्लिक करना है। नीचे आएंगे फ्रेंड तो डिक्लेरेशन आप देंगे। डिक्लेरेशन देने के बाद सबमिट एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक करना है। जैसे फ्रेंड सबमिट एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक करेंगे तो आपकी एप्लीकेशन यहाँ से फ्रेंड सक्सेसफुल सबमिट हो जाएगी। इसके बाद आपको यहाँ से पेमेंट करना रहता है तो पेमेंट पे आपको क्लिक करना है। आपको दो तरीका मिलता है, ऑनलाइन पेमेंट करेंगे फिर ऑलरेडी पेड है। अगर ऑलरेडी पेड है तो इसको सेलेक्ट करेंगे, नहीं तो आपको ऑनलाइन पेमेंट करना है। प्रोसीड टू पे पे क्लिक करना है और यहाँ से इसे ओके पे क्लिक करना है। जैसे फ्रेंड ओके करेंगे तो आपके सामने यहाँ से देख सकते हैं ऑनलाइन पेमेंट का मेथड ओपन होके आ जाएगा कि आप कैसे पेमेंट करना चाहते हैं। अमाउंट आपको कितना पेमेंट करना पड़ेगा, तो चार सौ सत्तर रुपये बयासी पैसे आपको यहाँ से अमाउंट पेमेंट करना पड़ेगा, जिनमें तीन ऑप्शन मिलते हैं, debit card, credit card, internet banking, या फिर आप चाहे तो भीम यूपीआई से भी कर सकते हैं, या तो क्यूआर कोड आप जनरेट कर सकते हैं, फिर यूपीआई आईडी जनरेट करके आप यहाँ से पेमेंट कर सकते हैं। और पेमेंट करने के बाद फिर आपका जैसे पेमेंट सक्सेसफुल हो जाएगा तो आप यहाँ से पेमेंट की रिसिप्ट को भी यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। इस प्रकार फ्रेंड आप एग्जाम देने के लिए अप्लाई कर सकते हैं। जैसे आपका यहाँ से पेमेंट सक्सेसफुल होगा, इसके बाद आपको सेंटर दे दिया जाएगा और आपकी डेट दे दी जाएगी किस डेट का आपको एग्जाम होता है। अगर फ्रेंड आपको नहीं मालूम इसमें कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं और एक बार में कैसे एग्जाम को आप क्वालिफाई कर सकते हैं, तो इसके लिए आपको मैं इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, जिस वीडियो में आपको बताऊंगा नेक्स्ट वीडियो में कि कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कहां से आपको क्वेश्चन को रीड करके जाना है, mook test कैसे देना जिससे आपका एक ही बार में एग्जाम क्लियर हो जाए। इसके बाद फ्रेंड अगर आप यहाँ से सिंपल देखना चाहें certificate का, तो आप यहाँ से सिंपल certificate पे क्लिक करके इस certificate का आप यहाँ से सिंपल भी देख सकते हैं। सो फ्रेंड इस प्रकार आप यहाँ से एनएसडीएल का जो भी यहाँ से आता है एनआईटी के एग्जाम को आप उसके लिए अप्लाई कर दें, आधार के लिए Supervisor या फिर ऑपरेटर certificate रख लें। क्योंकि फ्रेंड मैं आपको बता दें uidai की गाइडलाइंस के अनुसार अगर आपके पास ऑपरेटर या फिर Supervisor का certificate नहीं है तो चाहे आपको फिनो ही क्यों ना प्रोवाइड करवा रहा हो, फिर यहाँ से Aadhaar center, आप यहाँ से Aadhaar center को प्राप्त नहीं कर सकते। तो इसलिए पहले से आप ये सभी डॉक्यूमेंट क्लियर करके रखें ताकि आपको अब जल्द से जल्द यहाँ से Aadhaar center मिल जाए।
सो गाइज ये है पूरा कंप्लीट प्रोसेस जो मैंने इस video में आपको स्टेप बाय स्टेप दिखाया है। I hope guys ये video आपको काफ़ी पसंद आया होगा। video पसंद आया तो इसे लाइक करें, अपने फ्रेंड्स से शेयर करें। इसके अलावा आपको कोई भी सवाल रहेगा तो आप इस video के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इंस्टाग्राम का लिंक मिल जाएगा, तो जाके फॉलो जरूर करें फ्रेंड। आपके मन में कोई सवाल हो तो आप हमसे यहाँ भी पूछ सकते हैं, मैं रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करता हूँ। जितने भी नए नए अपडेट आते रहते हैं मैं आपको टेलीग्राम में अप टू डेट करता रहता हूँ, तो जाके ज्वाइन जरूर करें। और फिर अगर इस तरह हमारे चैनल पे अगर पहली बार देख रहे हैं या फिर चैनल पे पहली बार आए, चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन क्लिक के ऑल पे क्लिक करें। फिर अगर मैं पुराने सब्सक्राइब तो आपको पता होगा इस चैनल पे आपके लिए मैं डेली यूजफुल video अपलोड करता रहता हूँ, उसका नोटिफिकेशन के लिए आपको पहुंच जाएगा। एक नॉलेजेबल टॉपिक साथ मैं आपसे जल्द मिलूंगा, तब तक के लिए जय हिंद, टेक केयर।